और अभी जिस मेहमान का जिक्र मैं यहाँ पर करने वाली हूँ, जो खास मेहमान, उनका देखिए जितना बड़ा नाम है, कहा जाता है कि विवादों से भी उनका उतना ही बड़ा नाता रहा है। रामचरितमानस को लेकर जो एक विवाद पूरे देश भर में छिड़ा हुआ है, उस विवाद को तूल देने का कहीं ना कहीं इन पर आरोप भी लगता रहा है। बाबा बागेश्वर धाम की अगर बात करें तो उन पर भी सवाल है इनके, क्योंकि भरोसा नहीं करते, यहाँ तक कह देते हैं कि अगर वाकई ऐसा कुछ है तो चीन को भस्म क्यों नहीं कर देते। तो ऐसे तमाम विवादित बयानों के लिए जाने जाने वाले, पहले बीजेपी में रहे और अब समाजवादी पार्टी के महासचिव के तौर पर जाने जाते हैं। मैं बात कर रही हूं स्वामी प्रसाद मौर्य जी की, और जोरदार तालियों से उनका स्वागत कीजिए। मैं आपको यहाँ मंच पर आमंत्रित करती हूँ, प्लीज आइए। और इस मंच को संचालित करेंगी मेरी सहयोगी रूबिका लियाकत, प्लीज आइए।
तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सवालों का सिलसिला शुरू हो उससे पहले स्वामी प्रसाद मौर्य साहब, आपका ताज तक का सफर ठीक रहा?
जी,
आप जहां से निकले, जहां पहुंचे, सफर आपका बढ़िया था?
हर सफर अच्छा ही होता है।
स्वामी सनातनी नाम, प्रसाद सनातनी नाम, मौर्य सनातनी नाम, लेकिन बयान सनातन के विरोध में बहुत नाइंसाफी है।
रूबिया जी, पहली बात तो नाम नाम होता है, नाम को किसी धर्म से नहीं जोड़ा जा सकता। और रही बात, मैं विवाद पैदा नहीं करता, बल्कि विवाद की समस्या का रास्ता निकालने की कोशिश करता हूं। इसलिए मैं सभी धर्मों का सम्मान करता हूं। हमारा भारतीय संविधान भी पंथ निरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष देश की आधार पर आधारित है।
और इसीलिए जब हमारा देश पंथ निरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष है तो स्वाभाविक रूप से सभी धर्मों का समान रूप से सम्मान करना हम सबका संवैधानिक कर्तव्य है।
पर स्वामी जी, आप बाकी धर्मों का सम्मान तो करते हैं, लेकिन आप पर यह आरोप लगता है कि आप सनातन धर्म का सम्मान नहीं करते हैं। आपको मानने वाले, चाहने वाले रामचरितमानस की चौपाइयां, उसकी प्रतियां फाड़कर जला देते हैं। आपका दिल तब क्यों नहीं दुखता है?
रूबिया जी, हवा हवाई आरोप कभी भी सत्य के आधार नहीं बनते। दफ्ती में लिखा हुआ स्लोगन जलाना रामचरितमानस की प्रतिलिपि जलाना नहीं होता, क्योंकि जब सरकार द्वेष भावना से काम करती है तो अपने तौर तरीके से हर चीज को परिभाषित करती है। केस अगर दर्ज होना है तो पृष्ठभूमि भी तैयार करती है। और सही मायने में हमने रामचरितमानस की कुछ चौपाइयों पर, जिससे इस देश की महिलाएं, आदिवासी, दलित और पिछड़े के अपमानित होने का आधार बनता है, चौपाइयों के कुछ हिस्से से इस बड़े समूह को नीच, अधम, प्रताड़ित, अपमानित करने की बात की जाती है, तो हमने तो इसमें मात्र संशोधन करने की मांग की, और यदि संशोधन नहीं होता तो इन अपमानित करने वाली टिप्पणियों को प्रतिबंधित करने की बात की। हमने पूरे रामचरितमानस को कटघरे में नहीं खड़ा किया।
स्वामी जी, आप जिन चौपाइयों की बात कर रहे हैं, ABP News ने बहुत से शोज उस पर किए, बहुत से साधु संतों को बुलाया, बहुत से उन लोगों को बुलाया जो धर्म को, शास्त्रार्थ को समझते हैं, जिन्होंने किया है इनफैक्ट। उनसे जब हमने पूछा तो उन्होंने इसके माने अलग बताए हैं उन्होंने, और मैं इसमें कोई ज्ञाता नहीं हूं तो मैं आपको उसको डिस्क्राइब नहीं करूंगी, लेकिन एक धार्मिक ग्रंथ की चौपाई को लेकर इस तरीके से राजनीति करना, लाखों करोड़ों लोगों की आस्था को ठेस पहुंचाना, क्या आप जैसे समझदार नेता को शोभा देता है?
रूबिया लियाकत जी, पहले तो आप स्पष्ट जान लीजिए कि रामचरितमानस तुलसीदास जी द्वारा रचित महाकाव्य है, वो धार्मिक पुस्तक नहीं है।
एक चीज, तुलसीदास जी ने बालकांड के तुलसीदास जी ने बालकांड के सतवीं चौपाई में स्वयं इस बात को स्पष्ट किया है कि स्वांता सुखाय तुलसी, स्वांता सुखाय तुलसी रघुनाथ गाथा, भाषा निबंध मंजुल मातनोती। स्वांता सुखाय तुलसी रघुनाथ गाथा। तुलसीदास जी कहते हैं मैं अपनी खुशी के लिए इस रघुनाथ गाथा को सुंदर सुमधुर अक्षरों में, भाषा में लिपिबद्ध कर रहा हूं। तो जो अपने खुशी के लिए लिखी गई हो वो धार्मिक पुस्तक कैसे है?
वो आप मान सकते हैं ना, करोड़ों लोग उसका पाठ करते हैं, करोड़ों लोग उसे अपने दिल में रखते हैं।
वो महाकाव्य है।
आप जब उनके घरों में जाएंगे तो पूजा घरों में उसको स्थान दिया जाता है। आप भले ही माने कि एक शख्स नाम जिसका तुलसी उसने लिख दिया अपने काव्य को, लेकिन आप दूसरों की भावना को देखेंगे कि नहीं देखेंगे?
मैं लोगों की भावना का बहुत सम्मान करता हूं, लेकिन सत्तानवे फीसदी इस देश की महिलाएं, आदिवासी, दलित और पिछड़े, क्या इनकी भावनाएं नहीं है? क्या इनको आप नीच कहेंगी, अधम कहेंगी, अपमानित करने की बात करेंगी, प्रताड़ित करने की बात करेंगे?
मैं फिर आपको कह रही हूं, आप अखंड रामायण उनके घरों में भी होता है स्वामी जी, अखंड रामायण।
रामचरितमानस, रामचरितमानस का बहाना लेकर के, कतई नहीं, रामचरितमानस का बहाना लेकर के इस देश के महिलाओं को, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों को अपमानित करने की छूट नहीं दी जा सकती है।
हम्म, ठीक है सर, मुझे पता था आप ये बात बोलेंगे। मुझे पता है कि महिलाओं को लेकर आपके दिल में आपके प्रति बहुत सारी ईमानदारी है, सम्मान है। मैं आपके सामने ये दो प्रतियां रख रही हूं, दोनों धार्मिक पुस्तकों की प्रतियां हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य साहब, आप इनको बस पढ़ लीजिए। मैं धार्मिक किताब का नाम नहीं लूंगी, पर ये सनातन धर्म से जुड़े हुए नहीं है, लेकिन महिलाओं के लिए इस धार्मिक किताब के वर्ड्स में ऐसी बातें लिखी गई है जो महिलाओं के सम्मान को ठेस पहुंचाती है। आप इसे फाड़िए मत, आप इसे बस पढ़ लीजिए, आप इसे बस पढ़ लीजिए।
नहीं, मुझे अभी पढ़ने की भी आवश्यकता नहीं है।
दो धार्मिक किताबें, दो धार्मिक किताबें नहीं, आप, मैं सिर्फ आपसे ये, ये प्रार्थना कर रही हूं, आपने रामचरितमानस में खोज निकाला महिलाओं के ये मुद्दे।
आप, आप कृपया बैठ जाएं। अभी मुझे इस, अभी मुझे पढ़ने की भी आवश्यकता नहीं है। अभी आप मुद्दे से, अभी मुद्दे से भटकाने की कोशिश आप मत करें।
आप महिलाओं के सम्मान को मानते हैं कि नहीं?
आप मुद्दे से भटकाने की कोशिश न करें।
आप महिलाओं के सम्मान के लिए लड़ते हैं कि नहीं? हाँ कि ना?
हम लड़ते हैं और इसीलिए लड़ रहे हैं।
लड़ते हैं तो सिर्फ रामचरितमानस में क्यों लड़ेंगे? महिला का सम्मान दूसरे धार्मिक किताब को लेकर क्यों नहीं होगा?
अभी आपने ही कहा कि करोड़ों करोड़ों लोग पढ़ते हैं, यानी जितना ज्यादा इसको पढ़ने वाले लोग हैं अन्य किसी पुस्तक को नहीं पढ़ते, और जिसको नहीं पढ़ते उसको सामाजिक धार्मिक सरोकार के मौकों पर अपमानित नहीं होना पड़ता है।
मैं आपके सामने दो प्रतियां रखी हुई हूं, ये मेरा चैलेंज है स्वामी प्रसाद मौर्य साहब, आप इन दोनों प्रतियों को पढ़ लीजिए। दो अलग-अलग धार्मिक किताबें हैं महिलाओं के लिए, इसमें क्या टिप्पणी की है, मैं स्वामी प्रसाद मौर्य साहब को कह रही हूं सिर्फ पढ़ दीजिए, देश के सामने बस पढ़ दीजिए और कुछ मत कीजिए आप।
हम, हम आपकी, हम आपकी केवल किताब पढ़ेंगे, हम आपकी लिखी लाइनों को नहीं पढ़ेंगे।
नहीं नहीं, ये किताब है, उसमें मैं पूरा लिख कर लाई हूं। कौन सी धार्मिक किताब है?
नहीं, आप जब पुस्तक देंगी, आप जब पुस्तक देंगी तब हम पढ़ेंगे।
ये मेरी किताब नहीं है, ये मेरी किताब नहीं है, ये पन्ने मैं उन धार्मिक किताबों के, मैं आपके सुविधा के लिए लेकर आई हूं।
आप विषयांतर, आप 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 विषय को विषयांतर करना चाहती हैं, मैं बिल्कुल विषयांतर होने वाला नहीं हूँ।
ये रामचरितमानस की नहीं सर, आप ये कहकर बच रहे हैं। मैं कह रही हूं रामचरितमानस की चौपाई को लेकर अगर एक शख्स इतने प्रखर और मुखर तरीके से अपनी बात रख सकता है तो किसी और धार्मिक किताब में महिला के अपमान में लिखी बात कहने से क्यों बच रहे हैं?
अभी आप, अभी रूबिया जी,
आप तो बहुत, आप तो बहुत प्रभावशाली है ना प्रभु।
आप रूबिया जी भाजपा के एजेंट के रूप में न बोलें, आप बहुत सीनियर, आप सीनियर, आप बहुत सीनियर, आप बहुत सीनियर रिपोर्टर हैं, मैं आपका सम्मान करता हूँ।
भाजपा का एजेंट हो गई अब मैं, अब आप मुझे सर्टिफिकेट देंगे? नहीं नहीं, मैं, मैं अच्छा मुझे ये बताइए कि ये जो दो प्रतियाँ लेकर आई हूं इसमें भाजपा का एजेंट कैसे हो गया?
ये प्रतिलिपि भाजपा के, ये प्रतिलिपि माननीय मुख्यमंत्री को बढ़ाना चाहिए था, ये प्रतिलिपि माननीय डिप्टी सीएम को बढ़ाना चाहिए था, ये प्रतिलिपि भाजपा के नेताओं को बढ़ाना चाहिए था।
रामचरितमानस का भाजपा एजेंट कैसे हो गया? मैं महिला के एजेंट पर आपसे बात करने के लिए आई हूं। रूबिका लियाकत इस वक्त महिला के एजेंट के तौर पर आपसे सवाल पूछ रही है कि रामचरितमानस में अगर महिला के अपमान को लेकर स्वामी प्रसाद मौर्य उन प्रतियों को लेकर देश के सामने आ सकते हैं तो किसी और धार्मिक किताब में उस वर्ष को या उस खंड को लेकर क्यों नहीं आप महिलाओं की लड़ाई लड़ते हैं?
रूबिया जी सुनिए, आप टेप रिकॉर्डर की तरह लगातार बोलती रहेंगी या मुझे भी सुनेंगी?
क्या वजह है? नहीं, मैं तो सुनूँगी, पर आप जवाब तो दीजिए।
आप सुनिए, अगर सुनती हैं आप सुन लीजिए,
आप मुझे सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, आप, आप मुझे जवाब दे दीजिए बस।
आप मैं सुन लीजिए, मैं जवाब देने आया हूँ। मैं मनुस्मृति भी पढ़ा हूँ, एक बार नहीं दस बार पढ़ा हूँ, वाल्मीकि रामायण भी पढ़ा हूँ, पराशर स्मृति, नारद स्मृति भी पढ़ा हूँ, बहुत सी पुस्तकें पढ़ा हूँ। अभी मैंने एक पर्टिकुलर विषय उठाया हूँ और वो भी रामचरितमानस का, इसलिए उसके दाएँ बाएँ न देखना चाहता हूँ और न जाना चाहता हूँ।
नहीं, क्यों? महिलाओं का सम्मान सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह होगा, बाकी जगह नहीं।
इसलिए अभी जो सबसे ज्यादा प्रचलन में है अभी मैंने उसको उठाया है। अभी मनुस्मृति का अध्ययन और मनुस्मृति का पाठ रोज घर में नहीं होता, वाल्मीकि रामायण का पाठ और अध्ययन रोज घर में नहीं होता। आज तुलसीदास की रामायण के सुंदर का सुंदरकांड का पाठ रोज होता है, घर घर में होता है।
अच्छा, वो चौपाई पढ़ी है, वो चौपाई पढ़िए जिसको लेकर आपको आपत्ति है, तो वो चौपाई पढ़िए जिससे लेकर आपको आपत्ति है।
जिस मौके पर इस आपत्तिजनक टिप्पणियों के माध्यम से इस वर्ग समूह को अपमानित होना पड़ता है। हम चौपाई आपसे बाद में लेंगे, अभी आपको मैं यहाँ उत्तर देने केवल आया हूँ।
नहीं नहीं, तो उत्तर तो चौपाई से ही ना, आप चाहते हैं ना कि न्याय मिले।
मैं आपका छात्र नहीं हूँ, आपके पढ़ाने से पढ़ने वाला नहीं हूँ।
नहीं नहीं, आप मेरे छात्र बनिए भी मत। मेरे छात्र ऐसे नहीं होंगे कि वो किसी धर्म का जो है इस तरीके से अनादर करेंगे, असम्मान करेंगे। मैं आपका पूरा सम्मान करते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य साहब, धर्म,
आप, आप धर्म की परिभाषा ही नहीं जानती हैं। धर्म का मकसद मानवता का सम्मान होता है, मानव, मानव का सम्मान होता है, मानवता का सशक्तिकरण होता है। सरकार भी महिला सशक्तिकरण की अभियान चला रही है। हमारे देश में नवरात्र का एक सीजन आता है जिसमें नारी शक्ति की देवियों के रूप में पूजा होती है। ऐसी हालात में अगर महिला को कोई प्रताड़ित करने की बात करता है, मारने पीटने की बात करता है, नीच से भी नीच होने की बात करता है, तो शर्म भर ऐसे धर्म के ठेकेदार जो आज धर्म की आड़ में महिलाओं को अपमानित करते हैं, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों को नीच धर्म कहते हैं, हम समझते हैं ये सड़ी, ये सड़ी गली मानसिकता है।
अरे सर, ये तो, ये तो कीजिए सर, कीजिए सर, विरोध कीजिए आप, मैं तो आपको वेलकम कर रही हूं कि आप विरोध कीजिए, इसीलिए तो दो प्रतियां लेकर आई हूं।
मैं इसका विरोध करता हूं, आगे भी करता रहूँगा।
इसका वेलकम करने से क्यों खौफ खा रहे हैं आप, डर क्यों रहे हैं आप?
मैं उसको भी ले लूंगा, उसको, उसको भी मौके पर उठाऊंगा।
ये अच्छा मुझे बताइए, हिंदुस्तान क्या सिर्फ हिंदुस्तान क्या सिर्फ हिंदुओं का देश है?
आज, आज, आज आप दे रही हैं, मुसलमानों का भी देश है, ईसाइयों का भी देश है, बौद्धों का भी देश है, जैनों का भी देश, सिखों का भी देश है।
बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो फिर उनकी किताबों में अगर महिलाओं को लेकर ऐसा कोई विवादित वर्स है तो उसके लिए स्वामी प्रसाद मौर्य सड़कों पर उतरेंगे कि नहीं उतरेंगे?
आप जो, जो हमें देंगी इस तरह के, हम उस मैटर को उठाएंगे।
तो वो दिया ना मैटर मैं आपके सामने रखे हुए ना।
अभी नहीं, अभी मैं जिस विषय में बात करने आया हूं केवल उसी विषय में बात करूंगा।
ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? क्या ये राजनीति से जुड़ा हुआ है?
इसलिए यह प्रायोजित, यह प्रायोजित कागज पकड़ा करके आप विषय को भटकाने की कोशिश कर रही हैं।
ये प्रायोजित नहीं है, ये धार्मिक किताबों के पन्ने हैं जिनको मैं अभी निकाल कर लाई हूं। ये धार्मिक किताबों के पन्ने हैं।
ये, यह विषय से भटकाने का आपका एक रणनीति है, मैं उस रणनीति के पछले में नहीं आना चाहता हूं।
अच्छा मुझे, अच्छा ये बताइए स्वामी जी, मुझे एक बात बताइए, महिलाओं का सम्मान क्या सिर्फ एक ही धार्मिक किताब में होना चाहिए, बाकियों में होना चाहिए कि नहीं? क्या बोलते हैं आप?
देखिए, पहले आप सुन लें, सभी धर्मों का मकसद है मानवता का सशक्तिकरण और मानव सम्मान। मानव अपमान धर्म का हिस्सा नहीं है। गाली देना, नीच कहना, अधम कहना, ये धर्म नहीं है। किसी को अपमानित करने और प्रताड़ित करने की बात करना ये भी धर्म नहीं है। धर्म होता तो तुलसीदास की और चौपाइयों दोहों का मैं स्वागत करता हूं, क्यों नहीं विरोध कर रहा हूं?
ये बात मैंने आपकी मान ली, आप उसे दोहरा रहे हैं,
हम कुछ ही चौपाइयों क्यों लिए हैं? इसलिए कि जिन अंशों से किसी का, किसी का अपमान नहीं होता, उस, उन अंशों का मैं स्वागत करता हूं, तुलसीदास की रामायण का भी।
आप उसे दोहरा रहे हैं।
लेकिन हमने तो मात्र कुछ चौपाइयों को लिया, मात्र इसलिए हमने पूरी रामायण को नहीं लिया।
विरोधी आप पर यह आरोप लगा रहे हैं कि ये सोची समझी रणनीति के तहत आप ये काम कर रहे हैं, मंडल कमंडल की राजनीति को दोबारा जगाने की कोशिश में आपने ये काम किया है, इसका आप क्या जवाब देंगे?
देखिए, अगर सामाजिक और धार्मिक सरोकार के मौके पर रोज प्रतिदिन देश की महिलाओं को प्रताड़ित किया जाना, नीच से भी नीच कहा जाना, पूरे शूद्र वर्ग को अपमानित करने, प्रताड़ित करने की बात करना, जाति सूचक शब्दों का प्रयोग कर उनको नीच और अधम कहना, इत्तेफाक से मैं जिसका भी, जिसको भी इंगित कर रहा हूं, ये सब हिंदू धर्मावलंबी ही हैं, हिंदू धर्म को मानने वाले लोग हैं, चाहे आदिवासी हों, चाहे दलित हों, चाहे पिछड़े हों, सभी हिंदू हैं।
हम्म, सही कह रहे हैं आप। ये ओके मौर्य साहब, मौर्य साहब
और जितनी महिलाएं हैं वो हिंदू समाज की ही हैं, जिसके लिए माननीय तुलसीदास जी ने लिखा था।
नहीं आप सुनिए ना सर, हाँ हाँ मैं समझ गई।
इसलिए मैं कहना चाहता हूं, क्या धर्म का मकसद, क्या धर्म का मकसद गाली देना है?
स्वामी प्रसाद मौर्य साहब, स्वामी प्रसाद मौर्य साहब,
क्या धर्म का मकसद किसी को प्रताड़ित अपमानित करना है?
मैं समझ गई। स्वामी प्रसाद मौर्य साहब,
क्या धर्म का मकसद नीच अधम कहना है? अगर नहीं है तो धर्म कैसे है?
ओके, अब मेरी बात सुनिए आप। आज तारीख क्या है सर? 15 फरवरी 2023।
आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले, आप लगातार बीजेपी के साथ रहे, बकायदा बड़े-बड़े पद आपने संभाले। ये चौपाई उस वक्त पढ़ते वक्त आपके जहन में ये सारी चीजें क्यों नहीं आई? ये चौपाई तब आपने मोदी जी को पढ़ के सुनाई थी?
रूबिया जी, आपने पांच साल पहले क्यों नहीं ये कॉन्क्लेव में ये सवाल पूछा था? मैं पहले भी बैठा था। होता यह है कि जब नहीं, ABP न्यूज में बैठ चुका हूं, आपके साथ नहीं बैठा, ABP News में बैठ चुका हूं।
आप मेरे साथ कभी नहीं बैठे प्रभु। पांच साल पहले आपने ये मुद्दा नहीं उठाया था।
और सही बात तो यह है,
आपने ये नहीं, स्वामी प्रसाद मौर्य साहब, आप भट, आप भटकिए मत। मैं आपसे सीधा सवाल पूछ रही हूं, इतने सालों में आपने चौपाई पर अपनी बात क्यों नहीं रखी जब आप बीजेपी में थे?
मैं बता रहा हूं, जब कभी कोई संदर्भ आता है तभी बात की शुरुआत होती है। एक ऐसा संदर्भ आया जिसमें मीडिया के साथियों ने इस पर सवाल किया, मैंने उत्तर दिया और उसी के बाद ये पूरे देश में चर्चा का विषय बन गया। प्रसंग बस मैंने रखा। रही बात, इसको सैकड़ों जनसभाओं में, सार्वजनिक कार्यक्रमों में मैं पहले भी उठा चुका हूं।
हम्म,
ये बात दीगर है कि ये बहस और चर्चा का विषय पहली बार बना, लेकिन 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 ये मुद्दे हमारे शुरू से उठते रहे, कोई पहली बार ऐसा नहीं हुआ है।
तो मीडिया के लोगों ने आपको, स्वामी प्रसाद मौर्य साहब, नहीं तो, तो आप जब सरकार में थे तब ये चौपाई हटाने की आपको क्यों नहीं सूझी? तब आपने योगी आदित्यनाथ को क्यों नहीं कहा?
इसलिए कि उसमें आप सलाह देने वाली नहीं थी। अगर सलाह देती तो मैं उस समय भी उठा सकता था।
ये रही, ये अभी दे रही हूं ना सलाह, ये रही, ये पन्ने आप ले लीजिए ना।
नहीं, उस समय आप सलाह देती तो मैं आप उठा देता।
अरे अभी दे रही हूं ना, अभी सलाह दे रही हूं,
आप दे रही तो इसको मैं आगे देखूंगा।
लेकर जाएंगे ना आप?
आप ही ने कहा कि आप भट-, भटकना चाहते हैं, तो मैं भटकना नहीं चाहता हूं।
आप लाइव हैं इस वक्त एबीपी। नहीं, अभी आपने कहा ये मुद्दा मैं उठाऊंगा इस,
मैं ले लूंगा, इसको पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे बात करूंगा।
तो आप इस मुद्दे पर आगे बढ़ेंगे? हाँ
स्वाभाविक रूप से मैं इसका पहले अध्ययन करूंगा।
हाँ हाँ, अध्ययन करने के बाद आप, आप ये वादा करते हैं देश की जनता से कि महिलाओं के सम्मान के लिए आप इसी तरीके से आगे बढ़ेंगे जैसे रामचरितमानस में बढ़े हैं।
मैं अध्ययन करने के बाद इस पर भी बोलूंगा, आप चिंता मत करिए, अध्ययन करने के बाद इस पर भी बोलूंगा।
चलिए, आपने वादा किया, अब इस वादे को मैं लेती भी हूं, कबूल भी करती हूं।
जी लियाकत जी,
लेकिन अभी-अभी योगी आदित्यनाथ इस मंच पर आए थे, उन्होंने कहा कि आपसे विकास देखा नहीं जा रहा है और इसीलिए ये मुद्दा आप लेकर आए हैं। आप विकास के मुद्दे से भटकने की रणनीति के तहत ये काम कर रहे हैं।
अब रूबिया जी, आज करोड़ों करोड़ों नौजवान बेरोजगारी की त्रासदी झेल रहे हैं। बड़े पैमाने पर बेरोजगारी ग्रा-, ग्राफ बढ़ा है। महंगाई से किसान और गरीब मजदूर सबकी कमर टूट गई है। जीएसटी लघु एवं मध्यम व्यापारियों को शोषण का माध्यम बन गई है। आज विकास काम ठप हैं और साथ ही साथ ये पहली सरकार है, ये पहली सरकार है आजादी के बाद जो सरकारी विभाग, सरकारी संपत्तियों को निजी हाथों में कौड़ियों के भाव बेच रही है।
हम्म,
पहले ट्रेड यूनियन लीडर्स और यहां तक कि कभी-कभी छात्र संघ के नेता कार्यकर्ता भी इस बात का नारा लगाते थे, और आवाज उठाते थे कि निजी क्षेत्रों का राष्ट्रीयकरण किया जाए। ये पहली सरकार है जो राष्ट्रीयकृत क्षेत्रों का निजीकरण कर रही है। आप कह रही हैं कि विकास हो रहा है। अरे सरकारी विभाग जब निजी हाथों में चले जाएंगे तो बेरोजगार नौजवानों को आज नहीं कभी नहीं सरकारी नौकरी मिलेगी। सरकारी नौकरी से हमेशा हमेशा के लिए महरूम हो जाएंगे। या यही विकास है? ये इस तरह से ग्लोबल समिट पहली बार नहीं हो रहा है।
हम्म।
मैं भी सरकार में था, तीन तीन चार चार बार वहां फिर ग्लोबल समिट हुए थे, ग्लोबल समिट दोबारा हो रहा है, तीन बार इन्वेस्टमेंट समिट हुए थे। आज जब तक उद्योग जमीन पर नहीं दिखाई पड़ता, उन उद्योगों से नौजवानों को रोजगार नहीं मिलता, तब तक विकास बेमानी है।
हम्म। Swami Prasad Maurya साहब वो ये कह रहे हैं कि जब इन्वेस्टर समिट हुआ करते थे तब यहाँ, यहाँ लखनऊ में होने की बजाय उसे दिल्ली और मुंबई में किया जाता था।
यही होता था, इन्वेस्टर समिट भी यही होता था, और तीन इन्वेस्टर समिट में तो स्वयं रहा हूं मैं, इसलिए आप ऐसा नहीं कर सकती।
नहीं, वो एक आप लखनऊ आगरा की बात कर रहे होंगे, वो आप कब कब रहे हैं,
नहीं नहीं, मैं उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं, तीन बार लगातार रहा हूं,
वो कौन सी पार्टी में? क्योंकि आपने तो पार्टियां बदली है ना प्रभु।
वो भारतीय जनता पार्टी में ही रहा हूं, लेकिन कोई भी इन्वेस्टर समिट हुआ, जमीन पर उद्योग नहीं दिखाई पड़ा, आज उसका मैं सीधा गवाह हूं।
हाँ, और दूसरी पार्टी में जब आप थे, मतलब समाजवादी पार्टी में, तब इन्वेस्टर समिट हुआ था?
समिट हुए होंगे, उस समय मैं समाजवादी पार्टी में नहीं था, इसलिए मैंने उसको उस बारीकी से नहीं देखा।
अच्छा, बीएसपी में जब थे तब इन्वेस्टर समिट हुआ था,
उस समय तो समिट नहीं हुआ था, लेकिन विकास की बौछार लगी थी।
लेकिन ये जब बीजेपी में आप थे तब यही हुआ था ना। इससे पहले आपको याद नहीं है इन्वेस्टर समिट कहाँ हुए थे, कै-, कैसे हुए थे?
नहीं, आप जिस आगरा की बात कर रही हैं,
हम्म,
आप इस लखनऊ में
हम्म,
जो भी विकास कार्य दिखाई पड़ रहा है, स्टेडियम हो, लुलु मॉल हो, उसके बाद में एक भव्य
गोमती रिवर फ्रंट, हम्म,
मॉडर्नाइज मार्केट हो, यहां पर बहुमंजिली इमारतों की कतार खड़ी हो, ये सब बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी की सरकार की देन है। भाजपा ने केवल पत्थर लगाए हैं, उद्घाटन किए हैं, बन करके पहले तैयार हुआ समाजवादी पार्टी के दौर में या पहले बीएसपी के दौर में। इसलिए आज भारतीय जनता पार्टी का एक शगल बन गया है, नाम बदलो झूठी बाबा ही लूटो, नेम प्लेट लगाओ उद्घाटन और शिलान्यास का बाबा ही लूटो। इस तरीके से सस्ती लोकप्रियता हासिल करने से बात नहीं बनती है।
हम्म,
जब तक उद्योग जमीन पर न दिखाई पड़े, उन उद्योगों में नौजवानों को रोजगार मिलता न दिखाई पड़े, आज वह विकास कार्य के गवाह उत्तर प्रदेश के लोग न बने, तब तक केवल ग्लोबल समिट, इन्वेस्टर समिट करने का कोई मतलब नहीं होता है।
हम्म।
यह केवल दिखावा है, छलावा है, जनता की आंख में धूल झोंकने के सिवा कुछ नहीं है।
आप Swami Prasad Maurya साहब, विपक्ष जो है और इस केस में आपके जो विपक्षी विरोधी हैं वो आप पर यह आरोप लगाते हैं, तो एक बिहार में थे पासवान साहब जो मौसम वैज्ञानिक थे, एक यहाँ उत्तर प्रदेश के मौसम वैज्ञानिक हैं, राजनीतिक मौसम वैज्ञानिक, जिनको पहले से पता लग जाता है कि कौन सी सरकार आने वाली है और वो फौरन उनके साथ जाकर दिल भी मिला लेते हैं, हाथ भी मिला लेते हैं। हालांकि पिछली बार थोड़ी गड़बड़ी हो गई थी।
मेरी 40 साल की राजनीति में लगभग 25 साल विपक्ष में बीते हैं, 30 साल। 40 साल की राजनीति में लगभग 25-28 साल विपक्ष में बीते हैं। सत्ता की शुरुआत बहुजन समाज पार्टी से हुई है। यह इत्तेफाक है कि भूले बिसरे बीजेपी में भी चला गया था मैं।
ये, ये भूले बिसरे कैसे हुआ था ऐसा?
और आज जब समाजवादी पार्टी में हूं, नहीं आप पहले जो उत्तर पूछिए पहले उसका उत्तर तो दीजिए।
नहीं, पहले पहले बताइए, हृदय परिवर्तन कैसे हुआ? हाँ।
आज जब मैं समाजवादी पार्टी में हूं तो जब समाजवादी पार्टी में गया तब भी विपक्ष में थे, आज भी विपक्ष में हैं। इसलिए मलाई खाने वाले लोग कुछ और हैं, विचारों की राजनीति करने वाले कुछ और हैं, जिसमें स्वामी प्रसाद मौर्य भी खड़े हैं।
नहीं, पर स्वामी जी ऐसे तो दिल पर हाथ रखिए, आप अचानक बीजेपी का दामन छोड़कर इसलिए समाजवादी पार्टी के पास चले गए थे क्योंकि आपको लगा था अखिलेश जी का सोशल इंजीनियरिंग काम आ जाएगी, वो सत्ता में आ जाएंगे।
आपने शायद देखा नहीं कि मैं किस मुद्दे पर छोड़ा था। भारतीय जनता पार्टी ने संविधान की कसम खाई है, संविधान के द्वारा प्रदत्त आरक्षण की व्यवस्था जिससे अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, पिछड़े वर्गों को आरक्षण मिलता है, जब से भाजपा सरकार आई है सारा का सारा आरक्षण अजगर की तरह निकल गई है। आज सारे हक दलितों पिछड़ों के सम्मान के साथ खिलवाड़ कर रही है, आरक्षण खत्म किया जा रहा है, संविधान की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। इसलिए इन बिंदुओं पर मैंने भाजपा छोड़ा था।
हम्म।
और रही बात,
अच्छा, पहले
भाजपा आज भी 340 आईएएस लिटरल एंट्री के नाम पर बनाए गए, एक भी शेड्यूल कास्ट नहीं, एक भी शेड्यूल ट्राइब्स नहीं, एक भी बैकवर्ड क्लास का नहीं।
हम्म।
सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास केवल दिखावा है, छलावा है, लोगों को धोखा देने का मानक है। और सुनिए, यह माननीय सर्वोच्च, माननीय सर्वोच्च न्यायालय, नहीं आप सुन लीजिए पहले, आपने उत्तर ना, पहले आपने उत्तर पूछा सुन लीजिए, आप उत्तर पूछा सुन लीजिए, नहीं ऐसे नहीं, आप उत्तर पूछा, अगर सवाल, सवाल किया तो उत्तर सुनिए, नहीं आप नहीं, अगर सवाल किया तो उत्तर सुनिए, नहीं ऐसा नहीं हो सका।
सुनिए ना सर, ए, नहीं, बिंदु बिंदु पे बात करते हैं ना सर, वो तो तकरीरें हो जाएंगी। मैं पहले मेरे सवाल तो सुन लीजिए ना। आप मेरी, अरे आपने कहा, सुनिए ना सर, मैंने सवाल पूछा, सवाल पूछा ना, उत्तर थोड़ी पूछ रही हूँ सर, मैं तो सवाल पूछ रही हूँ। अच्छा दस सेकंड सर, हाँ नहीं नहीं, मैं तो दे रही हूँ आपको,
आपने सवाल उछाला, सवाल उछाला तो आपको उत्तर सुनना पड़ेगा।
नहीं नहीं सुन रही हूँ सर।
माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय पर राम मंदिर बनाने के लिए न्यास बनी, सर, न्यास सरकारी है, न्यास के मेंबरों को सारी भारत सरकार से सुविधा मिलती है।
हाँ। हम्म। हम्म।
इस न्यास में एक भी शेड्यूल ट्राइब्स नहीं, एक भी बैकवर्ड क्लास का व्यक्ति नहीं। क्यों? क्या बैकवर्ड हिंदू नहीं है? क्या शेड्यूल ट्राइब्स हिंदू नहीं है?
हम्म।
क्या एक, एक वर्ग विशेष के लोग हिंदू हैं? इसलिए हिंदू, हिंदू के नाम पर केवल आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों को चुनाव के लिए कहा जाता है हिंदू हिंदू हिंदू, और जब हिंदू के नाम पर सरकार बना लेते हैं तो इन्हीं आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों के आरक्षण को खत्म करने का दुस्साहस करती है यह भाजपा सरकार।
हम्म।
ये दुश्मन है दलितों की, आदिवासियों की, पिछड़ों की, उनके मान सम्मान को खोती है, संविधान के अधिकार को छीनती है और संवैधानिक पदों पर साथ ही साथ, साथ ही साथ।
अच्छा, हाँ। मौर्य साहब, मौर्य साहब, याद दिला दूं आपको कि शिखर सम्मेलन है, वो सामने आपके समर्थक बहुत बैठे हुए हैं, लेकिन ये रैली नहीं है। मैं सिर्फ याद दिला रही हूं आपको। मैं कह रही हूं, आपने कहा कि बीजेपी जो है वो पिछड़ों के साथ नहीं है, आ, वो महिलाओं के साथ नहीं है, वो आ, विकास के साथ नहीं है। आपकी बेटी क्या बीजेपी में अभी भी है?
अब ये सवाल तो आपको बेटी से पूछना चाहिए।
क्यों सर, आपकी बेटी है ना वो?
इस समय वो बीजेपी की सांसद, सवाल उससे पूछना चाहिए आपको।
नहीं, मैं इसलिए पूछ रही हूं कि मेरे पिता अगर किसी की मुखालिफत करेंगे, नहीं नहीं आ, मैं करूंगी, लेकिन है तो आपकी बेटी ही ना, वो भी पिछड़े वर्ग से ही ताल्लुक रखती है ना।
मैं इस समय समाजवादी पार्टी में हूं, समाजवादी पार्टी के विषय में बात करिए।
तो अगर बीजेपी इनके लिए नहीं है और आपसे इतनी दुश्मनी है, आपकी बीजेपी से दुश्मनी है, तो पहला जो निशाना है वो तो एक दलित बिटिया होनी चाहिए, एक पिछड़े वर्ग की बिटिया होनी चाहिए जो उनके टिकट से सांसद बनकर आई है। आप सबसे पहले अपनी बेटी Swami Prasad Maurya साहब, मेरा हाँ,
ये तो मैं भाजपा में जब गया था तो वो टिकट मैंने ही दिलवाया था। और एक चीज, दूसरी चीज, वो जी, वो, वो हारने वाली सीट हमको दी गई थी, मैं जीता हूं अपने बलबूते पर।
तो आप उनको कन्विंस क्यों नहीं कर रहे हैं?
रही बात, आप इसमें मैं समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव की हैसियत से यहां पर बैठा हूं, इसलिए आप समाजवादी पार्टी के विषय में बात करेंगे मैं उत्तर दूंगा।
हम्म,
और भाजपा, भाजपा, भाजपा के विषय में अगर भाजपा की तारीफ करने के लिए बैठेंगी तो मैं उसका प्रत्युत्तर भी दूंगा।
अभी तो आपने कहा टिकट मैंने दिलवाया है, किसकी तारीफ करने? मैं तो आपकी बेटी की तारीफ कर रही हूं, मैंने तो भाजपा की तारीफ ही नहीं की है।
नहीं, इसमें बेटी इस कॉन्क्लेव में नहीं है।
क्या नहीं है?
इस कॉन्क्लेव में ABP News का जो शिखर सम्मेलन है वो इसमें हिस्सेदार नहीं है।
हाँ नहीं, पर वो बीजेपी में है ना।
नहीं, आप भी ये सवाल बीजेपी वालों से पूछिए, आप ये सवाल बीजेपी वालों से पूछिए।
आप जनता को कैसे कन्विंस करेंगे? आप अपनी बिटिया को कन्विंस नहीं कर पा रहे हैं, आप जनता को कैसे कन्विंस करेंगे कि बीजेपी खतरनाक है?
अरे मैं तो कन्विंस आपको भी कर लूंगा अगर मौका मिलेगा तो। मैं तो आपको भी कन्विंस करके लाके समाजवादी पार्टी में खड़ा कर दूंगा अगर आप मौका देंगी।
नहीं नहीं, अरे कीजिए ना, मैं तो चाह रही हूं आप कन्विंस करें।
नहीं, मैं
मैं कह रही हूं आप अपनी बिटिया को कन्विंस नहीं कर पा रहे हैं, यूपी की जनता को कैसे कन्विंस करेंगे कि बीजेपी खतरनाक है देश के लिए?
आप जब मेरे सामने लक्ष्य पूरे देश के दबे कुचले पीड़ित शोषित मजलूम हैं, आदिवासी दलित पिछड़े हैं, अपमानित होने वाली देश की महिलाएं हैं, तो जब पूरा देश का लक्ष्य हमारे सामने है तो एक व्यक्ति विशेष के पीछे हम चिंता नहीं करते हैं।
हाँ। हम्म। नहीं नहीं, तो व्यक्ति विशेष तो आपका चेहरा है ना सर, उसको लेकर चलेंगे ना भाई। वो भी महिला है, वो भी पिछड़े वर्ग से ताल्लुक रखती है, और उसे जब जैसे ही वो जैसे ही वो आएंगी आपका मिशन और मजबूत हो जाएगा।
जो सांसद है, जो पहले आप सुन लें, जो सांसद जो सांसद है वो खुद इतना विवेक रखता है हमें कब कहां कैसे निर्णय लेना है।
नहीं सर, ऐसा तो नहीं है कि आप अपने साथ साथ उनका करियर भी खराब कर रहे हैं?
रूबिया लियाकत जी, आपका करियर आपको मुबारक।
नहीं नहीं, मेरे <laughs> करियर की बात नहीं हो रही प्रभु, मैं स्वामी प्रसाद मौर्य की बात कर रही हूं।
रही बात स्वामी प्रसाद, स्वामी प्रसाद मौर्य अपने करियर की चिंता नहीं करते, देश के तमाम समाज के अंतिम पायदान पर खड़े हुए लोगों के करियर की चिंता करते हैं। और इसीलिए अगर अपने करियर की बात करते तो मंत्री पद में नहीं छोड़ता। मैंने इस देश के आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों के आरक्षण की चिंता किया, उनके साथ हकमारी हो रही थी, संविधान की धज्जियां उड़ाई जा रही थी, संविधान प्रदत्त आरक्षण का कत्लेआम किया जा रहा था, इसलिए मैंने उनके लिए अपना करियर दांव पर लगाया।
हम्म।
मैं अपने करियर की चिंता नहीं करता, बल्कि जिस वर्ग के लिए मैं लड़ाई लड़ता हूं हमेशा उनकी चिंता हमारी प्राथमिकता होती है।
हम्म। सर, मैं करियर से ही वो आपका बायोडेटा मेरे पास है। पिचासी में लोकदल, छियानवे में बीएसपी, फिर 2007 में बीएसपी की टिकट से चुनाव हारे, 2007 में दोबारा कैबिनेट मंत्री बनाया गया, फिर 2007 में विधान परिषद के सदस्य बने, जनवरी 2008 में बीएससी, बीएसपी के प्रदेश अध्यक्ष बने, 2009 में कुशीनगर लोकसभा सीट से बीएसपी के टिकट पर चुनाव हार गए, फिर उसके बाद 2009 में उपचुनाव सीट से विधायक बन गए, चौथी बार बीएसपी के टिकट, अ, से विधानसभा सीट पे विधायक बने 2012 में, फिर 2016 में आपने इस्तीफा दे दिया बीएसपी से, फिर उसके बाद आप, अ, बीजेपी में शामिल हो गए, 2016 से 2022 तक रहे, फिर अचानक आपने बीजेपी से इस्तीफा दे दिया, फिर 2022 में समाजवादी पार्टी में जुड़ गए। अब बचा है क्या कुछ सर? ये किसके विकास के लिए?
क्या आरक्षण आप सलाह दे रही तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आरक्षण का गला घोटा जाता रहे और मैं मंत्री बनकर के मौज में करता रहूं? आप यही चाहती हैं? पूरे देश के schedule caste, schedule tribes, backward class का आरक्षण भाजपा निगल रही थी और मैं वहां बैठ करके मंत्री बन करके इनकी इन, इनका गुणगान करता रहता।
तो आप ये कह रहे हैं कि आप
तो स्वाभाविक रूप से जब जब कभी धोखा सामने दिखाई पड़ा तो मैं उस धोखे को चुनौती के रूप में स्वीकार करके उसको जमींदोज करने के लिए निकल पड़ा। और रही बात, ये लोकतंत्र है, सरकार बनती भी है, बिगड़ती भी है।
किसी को सरकार में रहने का बहुत घमंड नहीं पालना चाहिए।
हम्म।
बड़े बड़े दिग्गज धराशायी हुए हैं
नहीं सर, पर आप तो बहुत समझदार व्यक्ति हैं, आपको ये समझने में चार चार पांच पांच साल क्यों लग जाते हैं कि सत्ता जो है, हाँ
भाई। जब घटना सामने घटेगी, जब घटना सामने घटेगी
नहीं नहीं सर, वो ऐसा होता है कि आप सत्ता में होते हैं, पांच पांच साल बाद अचानक आपको याद आता है कि दलितों के लिए काम नहीं हो रहा, भैया मैं तो जा रहा हूं, ऐसा क्यों?
भाई, रूबिया लियाकत जी, जिस समय आरक्षण का गला घोटने का वाकया मेरे सामने आया, विरोध तो मैं उसी समय करूंगा ना, पहले तो नहीं करूंगा।
अच्छा, दिल पर हाथ रखकर बताइए, कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया ना बीजेपी छोड़ना?
रूबिया लियाकत जी, आप एंकर हैं, एक बहुत ही प्रतिष्ठित चैनल की एंकर हैं, लेकिन सवाल ऐसा करें जैसे कि भाजपा ने आपको प्रायोजित करके यहां बैठाया है,
प्रतिष्ठित चैनल की एंकर हूं। हाँ <laughs> सर, ऐसा ही होता है, इसकी मुझे आदत हो गई है।
इसलिए इसलिए नहीं, वो हम जान रहे थे लियाकत जी हमारे साथ, लियाकत जी हमारे साथ अगर एंकर के रूप में आएंगी तो वो भाजपा के वकील के रूप में ही बात करेंगी, ये मैं पहले जान रहा था।
स्वामी प्रसाद मौर्य साहब सुनिए ना, मुझे इसकी आदत हो गई है कि जैसे ही कोई कोई बड़ा सवाल पूछा जाएगा आप जवाब, सर ये नहीं नहीं, मैं तो मैं तो बीएसपी के वकील के रूप में भी आपके सामने बैठी हूं।
नहीं नहीं नहीं, वो आप ऐसा कर नहीं सकती।
मैं मैं जो है यहाँ पर बीएसपी को छोड़ा उसके लिए भी आपसे सवाल पूछ रही हूँ, सपा को छोड़ा उसके लिए भी पूछ रही हूँ, बीएसपी के बीजेपी के लिए भी जो है मैं आपसे, सर मुझे जन, सर सुनिए, मुझे तो जनता दे रही है, मुझे किसी और पार्टी से लेने की जरूरत नहीं, और आपसे जो मुझे लेना है वो है सवालों के जवाब।
बहरहाल भाजपा आपको कुछ देने वाली नहीं है। आप चाहे जितना भाजपा के लिए मक्खन लगाएं, भाजपा के लिए कितना भी मक्खन लगाएं, भाजपा से कुछ मिलने वाला नहीं है आपको। तो, तो अब आप, आपको नहीं, आपको अगर जनता दे रही तो जनता का ही नेता मैं हूं, और मेरी ताकत, मेरी पहचान जो कुछ भी है वो जनता ही है, और जनता के बलबूते पर ही आज मैं उत्तर प्रदेश नहीं देश का एक बड़ा चेहरा बन के आया हूं, तो इन्हीं जनता की कमाल बदौलत आया हूं।
अब मैं आपसे ये सवाल पूछ रही हूं सर, दर्शक दर्शकों की मोहब्बत सर आंखों पर। हाँ। हाँ। हम्म। नहीं सर, इसमें बहुत सारे आपके समर्थक हैं, एक बार फिर तालियां बजा दीजिए ताकि पता लग जाए।
नहीं, वो मौके बजा देंगे आपकी तरह, वो आपकी तरह, आपकी तरह रटे रटाए, आपकी तरह रटे रटाए तोते नहीं बैठे हैं, वो समझदार बैठे हैं, कब ताली बजाना है कब नहीं बजाना है।
ये देखिए, मैं आपसे बस <laughs> लौट कर आती हूँ। हाँ हाँ सर, एक सेकेंड, एक सेकेंड, मैं आप, मैं आप, ये देखिए, ये देखिए, ये जो तालियां बजी है ये आपके इशारे पर तालियां बजी, इतना मुझे समझ में आ रहा है, लेकिन रटे रटाए तोते, रटे रटाए तोते की बात नहीं है सर यहाँ पर।
नहीं नहीं, वो रटे रटाए तोते नहीं हैं। रोटे रटे रटाए तोते होते तो आप कई बार ताली बजवाने के लिए कहीं ताली बज गई होती।
ये ये ए, इस तोते के मुंह में मिर्च है और आपको वो पसंद नहीं आ रही है, दिक्कत इस बात की हो रही है। मैं आपसे सवाल पूछ रही हूँ, आप सवाल का जवाब नहीं दे रहे।
आप
मैं आपसे पूछ रही हूँ कि बीजेपी को आपने छोड़ा तो कोई वजह होगी ना।
इसलिए
पांच साल उनके साथ इतना वक्त बिताने के बाद अगर आप छोड़कर जा रहे हैं तो जनता को बताएंगे ना कि क्यों छोड़ के जा रहे हैं।
रूबिया लियाकत जी, आप समझना ही नहीं चाहती। मैं तो बता रहा हूं कि आरक्षण, आरक्षण का कत्लेआम होने लगा, संविधान की धज्जियां उड़ाई जाने लगी, अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्गों का आरक्षण मारे जाना लगा, तभी मैंने छोड़ा।
हम्म। अब आप किसी कीमत पर बीजेपी के साथ कभी नहीं जाएंगे ना।
आप समझ ही नहीं रही हैं, नहीं समझ रही हैं।
हाँ मैं समझ गई। अब आप अब आप अब आप मरते दम तक बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे ना, कभी नहीं जाएंगे ना।
अगर समझ गई तो बार बार एक ही चीज को दस बार नहीं पूछती।
इस मंच के साथ, इस मंच पर ये शपथ लेते हैं आप कि इस पार्टी का कभी मुंह नहीं देखेंगे अब आप, बीजेपी का।
किसके साथ, किसके साथ, किस पार्टी का? अरे बीजेपी को जिसको मैंने एक बार लात मारा, दोबारा पलट के कभी नहीं गया।
हाँ।
आप समझ लीजिए, स्वामी प्रसाद मौर्य बोल रहे हैं।
अच्छा, खत्म, ठीक है, अब आप नहीं जाने वाले हैं, बात क्लियर हो गई। ये रामचरितमानस के मसले पर आपकी अखिलेश यादव से बातचीत हुई है?
बयान देते वक्त मैंने शुरू में कहा था ये मेरा निजी बयान है।
हम्म।
जब मैंने बयान दिया तो उसी समय मैंने कहा था, वो पार्टी का बयान नहीं था, इसलिए इस विषय पर मैंने राष्ट्रीय अध्यक्ष से बात नहीं किया, क्योंकि प्रसंग आया, मैंने बात कह दिया और बात कहने के सातवें आठवें दिन मेरी बात हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
अखिलेश यादव जी ने कहा कि अच्छी बात है कि आपने इस देश के आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों और महिलाओं के सम्मान की बात को मजबूती से उठाया है, तो स्वाभाविक रूप से उनकी सहमति भी इस, इस वाक्य से मिल गई। और यही नहीं, जिस दिन मेरी मुलाकात हुई, आप सुन लीजिए, आप छेड़ा तो सुनिए, जिस दिन बात हुई उसी दिन राष्ट्रीय अध्यक्ष जी एक यज्ञ में गए थे।
आपका प्रमोशन भी हो गया। हम्म।
भाजपा युवा मोर्चा के कुछ पदाधिकारी वहां काला झंडा दिखाए और जब यज्ञ में बैठे तो वापस जाओ वापस जाओ के नारा लगाए।
हम्म।
तो राष्ट्रीय अध्यक्ष के मुंह से अपने आप निकल गया कि मैं शूद्र हूं, इसलिए मुझको यज्ञ से यज्ञ में नहीं बैठे दिया जा रहा है। मैं शूद्र था, इसीलिए मेरे मुख्यमंत्री आवास खाली करने के बाद उसको गंगा जल से धुलवाया गया था। उनके अंदर का दर्द और जाति अपमान की पीड़ा अपने आप निकल आई।
हम्म।
और इसीलिए जब सबकी पीड़ा एक है तो पूछना ना पूछना सब बराबर है।
नहीं तो आपने मुझे कंफ्यूज कर दिया। आपने कहा ये आपका निजी बयान है, फिर आपने कहा अखिलेश यादव ने उसका समर्थन किया, तो अब ये आठ दिन बाद समर्थन कर दिया, तो अब ये पार्टी का बयान है।
आठ दिन बाद, आठ दिन बाद, आठ दिन बाद अब जब उन्होंने खुद कह दिया कि मैं शूद्र हूं इसलिए मुझको भारतीय युवा मोर्चा के लोग हमको यज्ञ में नहीं बैठने दे रहे हैं, मैं शूद्र हूं इसीलिए मुख्यमंत्री आवास खाली करने के बाद भाजपा के लोगों ने उसको गंगा जल से धुलवाया था। और यही नहीं, जाति अपमान की पीड़ा बड़े-बड़े नेताओं को झेलनी पड़ी है। अगर वो यहां के चातुर्वर्ण शूद्र में पैदा हुए, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर को संविधान लागू होने के बाद 1956 में बौद्ध धर्म दीक्षा लेना पड़ा। क्यों? इसीलिए कि विश्व के सबसे बड़े विद्वान होने के बावजूद भी जब भारत आते हैं तो जातीय उत्पीड़न का शिकार पग पग पर उनको होना पड़ता है। यही नहीं, बाबू जगजीवन राम जी अपने समय के चोटी के नेता थे, देश के उप प्रधानमंत्री के रूप में वाराणसी में संपूर्णानंद मूर्ति का अनावरण करने गए थे और जैसे वहां से हटे वहां के पंडों ने उसको गंगा से धोया।
हम्म। सर ये तो आप इतिहास बता रहे हैं। हम्म।
क्यों?
Swami Prasad Maurya साहब, ये तो नहीं नहीं Swami Prasad Maurya साहब, ये तो आप इतिहास की बात कर रहे हैं।
इसलिए कि बाबू जगजीवन राम जी दलित समाज में पैदा हुए थे।
इस वक्त देश की राष्ट्रपति कौन है, नाम बताएंगे? और कौन, किस किस जाति से ताल्लुक रखती हैं वो?
अभी द्रौपदी मुर्मू जी इस देश की महामहिम राष्ट्रपति जी हैं और इसके पहले रामनाथ कोविंद जी थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
माननीय महामहिम रामनाथ कोविंद जी राष्ट्रपति होते हुए राजस्थान के पुष्कर में ब्रह्मा जी के मंदिर में दर्शन करने गए थे। वहां के पंडों ने राष्ट्रपति होते हुए भी रामनाथ कोविंद जी को अंदर नहीं जाने दिया और बिना दर्शन करके वापस आए। ये राष्ट्रपति का अपमान नहीं था, ये रामनाथ कोविंद एक दलित समाज में पैदा हुए थे, वो अपमान था। आप
आप फिर इतिहास में गए सर, मैं अभी ये कह रही हूँ।
जाके पैर ना फटी बेवाई ऊ का जाने पीर पराई। अगर आप भी आदिवासी समाज में पैदा हुई होती, दलित समाज में पैदा हुई होती, पिछड़े समाज में पैदा हुई होती, तो शायद इनके दर्द को बेहतर तरीके से आप समझती।
हम्म। नहीं, क्यों नहीं समझती सर? आप ऐसा कैसे कह सकते हैं कि मैं नहीं समझती हूँ?
इसलिए कि आपको जब राष्ट्र, जब इस देश का सबसे बड़ा पद, इस देश का, इस देश का सबसे बड़ा पद राष्ट्रपति का होता है।
मैं भी एक, मैं भी एक ऐसे परिवार से आई हूँ। एक बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए ना सर, आप, मैं आपको सुन रही हूँ, आप मेरी बात सुन लीजिए। मैं भी जिस परिवार से आई हूँ वहाँ भी बहुत संघर्ष हुआ है। मैं भी एक महिला हूँ और एक मुस्लिम धर्म से ताल्लुक रखने वाली महिला हूँ। मेरे माँ बाप ने भी बहुत संघर्ष किया है और उसके बाद मैं जहाँ पहुँच पाई हूँ वहाँ पहुँच पाई हूँ। आज भी आप सरीखे बहुत से लोग हैं जो मेरे सवालों पर अजीब अजीब टिप्पणियां करते हैं, मुझे न जाने किस किस तरीके की बातें सुननी पड़ती है। तो आप ये मत बोलिए कि पीड़ पराई और हमें नहीं समझ में आता है। आप जिस तरीके से आदिवासी झेल रहे हैं दिक्कतों को और झेल रहे हैं गालियों को और झेल रहे हैं अन्याय को, वो अन्याय महिलाएं, महिला के तौर पर हम भी महसूस करते हैं। तो आप ये मत कहिए कि हमें पीड़ जो है वो किसी की पीड़ा समझ में नहीं आती है। रही बात आज की तारीख में देश में आदिवासियों के साथ, दलितों के साथ या पिछड़ी जातियों के साथ कोई अन्याय हो रहा है तो मैं वेलकम करूंगी, मेरे जैसे तमाम लोग वेलकम करेंगे कि आप उनकी लड़ाई लड़िए। लेकिन क्या आप किसी की आस्था को चोट पहुंचाकर इस लड़ाई को आगे ले जा पाएंगे? मेरा बहुत सा सिंपल सा प्रश्न आपसे,
मैं बार बार आप आस्था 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 भावना भावना चिल्ला रही हैं। सत्तानवे फीसदी लोगों की भावना बड़ी होती है या तीन फीसदी की भावना बड़ी होती है?
दोबारा कहिए, मैं सुन नहीं पाई।
इस देश की आधी आबादी महिलाओं की, उसके अलावा आदिवासी, दलित और पिछड़े जिनकी आबादी कुल मिलाकर के सत्तानवे फीसदी होती है। तो सत्तानवे फीसदी की भावनाएं रोज आहत हों, नीच, अधम, प्रताड़ित प्रताड़ित और अपमानित किए जाते हों, क्या उनकी भावना भावना नहीं है? तीन फीसदी गाली देने वालों की भावना भावना हो गई और गाली खाने वाले सत्तानवे फीसदी लोगों की भावना भावना नहीं है। भावना किस तरह जो तोलेंगे? अगर तराजू पर तोलना है तो सत्तानवे फीसदी की भावनाएं रोज आहत होती हैं, उनकी भावनाएं ज्यादा मायने रखती हैं।
हम्म वो पर्चा वापस आपको याद दिला दूं, इनकी भी भावना आहत होती है, पर्चा ले लीजिए आप।
तीन फीसदी लोग, तीन फीसदी, तीन फीसदी लोग,
हाँ हाँ, तीन फीसदी उसमें, इसमें आधी आबादी जिसका आप जिक्र कर रहे हैं उस आबादी का जिक्र यहाँ पर भी है।
मैं उसको भी देख लूंगा। आप, आप, आप अपने पर्चे को हमें दे दीजिएगा, मैं जाके इसको अध्ययन करूंगा, बाद में इस पर बोलूंगा लेकिन आप जिस तरीके से तीन फीसदी की भावना को भावना कहती हैं, सत्तानवे फीसदी लोगों की भावना को भावना नहीं कहती हैं, ये गलत बात है।
ये पर्चा मैं आप, मैं इसको लिए बगैर तो आपको जाने नहीं दूंगी। जरूर बोलिएगा सर। सर मैं एक बात जानती हूं, मैं एक बात, मैं, मैं एक बात जानती हूं Swami Prasad Maurya साहब, मैं एक बात जानती हूं, अगर आपकी माता जी से आज की तारीख में रामचरितमानस का जिक्र करूंगी तो वो भी हाथ जोड़कर प्रणाम करेंगी, मैं इतना जानती हूं।
अगर भावना आप तराजू पर तोला जाएगा तो सत्तानवे फीसदी लोगों की भावना बड़ी भावना होती है, तीन फीसदी की भावना उसके आगे बहुत छोटी होती है, बौनी होती है।
आपकी माता की माता से जब मैं चर्चा करूंगी रामचरितमानस की तो वो भी इसी मुस्कान के साथ प्रभु राम के, की अर्चना करते हुए, उनको याद करते हुए सर झुका लेंगी। इसीलिए वो आस्था मेरे लिए सर्वोपरि है, बात खत्म हो जाती है। फिर भी all the best to you. और ये बताते हुए कि अभी दो दिन पहले द्रौपदी मुर्मू जो है काशी विश्वनाथ की पूजा उन्होंने की है।
बहरहाल तो मेरी माँ जी तो पच्चीस साल पहले एक्सपायर हो गई है,
मोदी जी खुद पिछड़े वर्ग से आते हैं और फिर भी आपको लग रहा है कि देश में अभी भी उनके साथ अन्याय हो रहा है, तो उस लड़ाई में आपके साथ पूरा देश है, आपके समर्थक है और हम भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप आए, हमसे बातचीत की।
लेकिन उत्तर ये भी लीजिए, मोदी जी पिछड़े जरूर हैं, 340 आईएएस लिटिल इंटी वाले गिनती में 340 आईएएस में एक भी पिछड़ा नहीं है।
हम्म हम्म
तो ये पिछड़े का चेहरा लगा करके पिछड़ों के वोट लेने के लिए ये केवल धोखा है। और पिछड़ा अगर होते तो 340 आईएएस जो लिटिल इंटी के नाम बनाए गए उसमें भी आदिवासी होता, दलित होता, पिछड़ा होता, एक भी नहीं है। इसका मतलब मोदी जी का एक मुखौटा है, इसके सिवा कुछ नहीं।
हम्म।